नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्रेणा शर्मा और आप देख रहे हैं दिफैक्ट इंडिया किसानों को लेकर घिरी केंद्री सरकार पर एक बार फिर उनकी ही पार्टी के सांसद ने सवाल खड़े कर दिये हैं राजस्थान की पूर्व मुख्य मंत्री वसुनर राज्य के बेटे और बारा जालवाट से सांसद दुशन सिंग ने किसानों के मुद्दे से जुड़े एक सवाल पर केंद्री क्रिशी मंत्री को घेर लिया इतना ही ने सिंग इस दोरान स्पीकर ओम बिडला को भी कटगरे में ले आए सबसे खास बात यह रही कि केंद्री क्रिशी राज्य मंत्री कैलाज चौधरी और सांसद दुशन सिंग दोनों ही राजस्थान से तालुक रखते हैं आप भी देखिए कि आखिर कैसे मोदी सरकार के मंत्री के जवाब से दुशन सिंग नाखुश नज़र आए अद्री जी मैं आपके दूरा मैं मन्त्री जी से मैं जानना चाहूंँगा कि आदे ने पता है मंत्री जी ने हमारे किसानों के लिए पी-एम किसान उन्होंने हमारे लिए किसानों के लिए MSP और क्रेड़िट सपोर्ट दिया है पर जो उत्तर मिला है मंत्री जी के द्वारा मुझे ये पता चल रहा है कि जो पी-एम किसान योजना है उसमें लबबग 55% जो किशी हैं किशक हैं किशक शमिक हैं वो उनको इसका ये लाव नहीं मिलता दोवजार पंदरा के आर बियाई की रुपॉर्ट के दौरा हम हमें ये पाया गया है कि रिन जो वरतमान के जो नैंड होलर्ट हैं उनको इसको मिलता नहीं है लगबग 54 करोड बंबही हीं किसानों को इसका लाव अब तक नहीं मिला है नहीं जब हमार प्रधानवंती जी ने विशेष योजना बना कर और मुझे बतातवे परशंता है कि किसानों को हम सपोर्ट एक तो उस समय जब वो फसल बोई उस समय मिले उसके लिए किसान की जो के सिसी है तो के सिसी के अंदर राजे सरकार अगर उसमें उनके जो नॉम्स के नुसार जोड़ कर अगर भारस सरकार को बेज दिये तो उसमें के सिसी में उसको कवर किया गया है और इसके साथ ही जो फसल का भीमा है क्योंकि किसान को रिस्क है जब फसल का नुक्सान होता है तो इसको रिस्क मिले तो इस दर्शी से उसमें भी उनको जोडा गया है उनके को इसके अंदर जोड सकते हैं